Good morning everyone, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज फर्स्ट अगस्त 2020 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज एनालिसिस करेंगे, जो UPSC, STATE PCS या किसी भी one day exam के Prelims, Mains और Interview तीनों ही पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दें। आप लोग बहुत कम लोग लाइक करते हैं, आप लोग सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करें, राइट। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। कोई क्वेश्चन पूछना कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन से डेली की तरह मैं शुरुआत करता हूं आपके साथ, और जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग पॉज करके इस क्वेश्चन का जवाब हमें कमेंट सेक्शन में दे दें। वीडियो के आखिर में मैं इस पर डिस्कस कर दूंगा। क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत जीडीपी का 6% खर्च होगा। जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का ड्राफ्ट आया है उस ड्राफ्ट के अनुसार जीडीपी का 6% खर्च होगा। तो आपको ये बताना है कि सबसे पहले किस समिति ने यह सिफारिश की थी कि जीडीपी का 6% एजुकेशन पे खर्च किया जाए। ऑप्शन ए है कोठारी समिति, ऑप्शन बी है रंगराजन समिति, ऑप्शन सी है मोहन रेड्डी समिति या ऑप्शन डी है के कस्तूरी रंजन समिति। देखो, रिया पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज, तो जहां भी कहीं पैसा का मैटर आएगा, मनी का मैटर आएगा या मनी लॉन्ड्रिंग का मैटर आएगा, वहां पे एक संस्थान आपके लिए काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जो संस्थान है मनी लॉन्ड्रिंग पे एक्शन लेने के लिए भारत में एकमात्र संस्थान है जिसका नाम है प्रवर्तन निदेशालय, ईडी यानी enforcement directorate. UPSC point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये संस्था। ईडी की स्थापना 1956 में हुई, 1 मई 1956 को हुई थी और उस समय में एक अधिनियम के द्वारा हुई थी जिसका नाम है FERA, foreign exchange regulation act 1947 के तहत 1 मई 1956 को ईडी की स्थापना हुई। उसके बाद ये एक्ट फिर 1973 में इसमें संशोधन हुआ, फेरा 1973 में इसमें अमेंडमेंट हुआ और उसके बाद फाइनली 1 जून 2000 को इसमें अमेंडमेंट होकर के ये फाइनली बन गया फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। तो जहां पहले फेरा था, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट था, वहीं अब फेमा हो गया, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट हो गया। तो आर के जगह जो रेगुलेशन था उसके जगह मैनेजमेंट हो गया।
वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन यह एक वित्तीय एजेंसी है। ईडी कहाँ की वित्तीय एजेंसी है? तो वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के तहत एक वित्तीय एजेंसी है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में और साथ ही साथ पांच क्षेत्रीय कार्यालय हैं, मुंबई में, चेन्नई में, कोलकाता में, चंडीगढ़ में और दिल्ली में। दो एक्ट का अगर उल्लंघन होता है तो ईडी एक्शन लेती है। एक तो फेमा एक्ट 1999 जो 2000 में फाइनली आया था, और दूसरा है PMLA act, prevention of money laundering act 2002 और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999। इस दो एक्ट के उल्लंघन होने पे ये संस्था यानी ईडी एक्शन ले सकता है, ईडी कार्रवाई कर सकता है। तो बेसिकली आपको जानकारी होना चाहिए कि जब भी कभी मनी लॉन्ड्रिंग का मैटर होगा ईडी एक्शन लेगा। उम्मीद करता हूँ ईडी के बारे में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और इसी बेसिक कॉन्सेप्ट से यूपीएससी हमेशा क्वेश्चन पूछता है। देखो, कल भी हम चर्चा किए थे आपके साथ, कल हमने चर्चा किया था ईपीसीए को लेकर, राइट। तो ईपीसीए को लेकर के आज भी यहाँ पे चर्चा है। ईपीसीए की स्थापना जो है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे हुई थी और ईपीसीए का काम क्या है? ईपीसीए का काम है कि दिल्ली के एयर पॉल्यूशन को किस तरह से रोका जाए, इसके लिए ये संस्था काम करती है। अब जो है यहाँ पे जब आपको पराली के बारे में लिखना होगा, पराली यानी जो कृषि उत्पाद होता है उसका अवशिष्ट होता है, जैसे धान जो कटता है तो धान का जो है बिहार में उसको लार कहा जाता है, तो धान का जो लार होता है उसे ही पराली कहा जाता है एक तरह से। तो पराली की क्या होता है कि जलाने से दिल्ली में एयर पोल्यूशन बढ़ जाता है, खास करके अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी के समय में। तो पराली को जब आपको लिखना होगा कि दिल्ली के एयर पॉल्यूशन को किस तरह से कंट्रोल किया जाए, तो आप लिख सकते हैं कि पराली को किसानों की आमदनी का जरिया बनाया जाए। पराली से क्या हो सकता है? पराली से एक तो जो मवेशी है उसके खाने के रूप में इस्तेमाल हो सकता है पराली का, दूसरा कागज बन सकता है, तीसरा जो है बायोगैस बन सकता है। तो ये तीनों के तीनों काम पराली से हो सकते हैं और भी चीज़ें हो सकती हैं। तो आपको जो देना है सजेशन कि पराली को जो नॉर्मली किसान जला देते हैं अपने खेत में और जिसके कारण दिल्ली में एयर पोल्यूशन क्रिएट होता है, तो उसके जगह पराली को हमें आमदनी का जरिया बनाना चाहिए। तो एक बार इसको पढ़ लेना इस रूप में।
देखो नई शिक्षा नीति जो आई है उसका ड्राफ्टिंग किए हैं ये, ये देखो के कस्तूरी रंगन साहब हैं और इसी ने ड्राफ्टिंग किया है। और यहाँ पे ये बता रहे हैं, आज मैं शिक्षा नीति पे डिटेल से डिस्कस कर दूंगा, एडिटोरियल दिया हुआ वहीं पे मैं कोशिश करूंगा कि डिटेल से डिस्कस कर दूं। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कि कौशल विकास पे भी विशेष ध्यान दिया गया और साथ ही साथ ये जो न्यूज़ है ये न्यूज़ भी नई शिक्षा नीति को लेकर के है। गांव के होनारों को लुभाएगी सरकार, बनाएगी शिक्षक। तो चार वर्ष का अब बीएड का प्रोग्राम सरकार ला रही है नई शिक्षा नीति के तहत, और जो एजुकेशन में जाना चाहते हैं बच्चे वो एजुकेशन में जा सकते हैं, टीचर बन सकते हैं। तो दोनों को एक बार पढ़ लेना आप, बाकी नीचे में एडिटोरियल में मैं डिटेल से डिस्कस कर दूंगा राष्ट्रीय शिक्षा नीति ट्वेंटी ट्वेंटी को लेकर। ये भी उसी का पार्ट है कि मातृभाषा में शुरुआती पढ़ाई से उपजेगी समझ निशंक। कमेंट सेक्शन में आपने हिस्ट्री अगर पढ़ा होगा तो हिस्ट्री में पता होगा आपको कि किस समिति, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना आपको कि किस समिति के सिफारिश पे जो मातृभाषा की पढ़ाई थी सबसे पहले भारत में, किस समिति के सिफारिश पे मातृभाषा की, आ, सॉरी, आ, जो शुरुआती पढ़ाई थी, बेसिक पढ़ाई थी, जो बच्चों की पढ़ाई थी, वो मातृभाषा में करने की चर्चा की गई थी। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना किस समिति के सिफारिश पे ऐसा किया गया था। I repeat the question कि इनिशियल एजुकेशन जो है वो मातृभाषा में होना चाहिए। ये किस समिति की सिफारिश पे सबसे पहले इंप्लीमेंट किया गया था भारत में, तो इसको भी एक बार आप पढ़ सकते हैं। देखो यहाँ पे अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इन शख्स के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। अशोक खेमका एक ईमानदार आईएएस ऑफिसर जिसका लगभग पचास बार से भी अधिक बार ट्रांसफर हो चुका है, और इन्होंने जब हाईलाइट में तब आई है जब सोनिया गांधी के दामाद थे रॉबर्ट वाड्रा, रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ ये एक्शन लिए थे। उस समय में ये हरियाणा कैडर के आईएएस थे, और उनके बाद जो सरकार परिवर्तित हुई, सरकार परिवर्तित होने के बाद भी इनका ट्रांसफ़र होता रहा। तो किसी भी पार्टी की सत्ता हो, इनका ट्रांसफ़र होता रहा। तो ये देश की करप्ट व्यवस्था, करप्ट सिस्टम के बारे में शो करता है कि एक आईएएस ऑफिसर जो काफ़ी ईमानदार है उसका पचास बार से भी अधिक ट्रांसफ़र हो गया है, भले ही किसी भी पार्टी की सत्ता आई हो। देखो ये पॉलिटिकल बात हम नहीं करेंगे, बस ये संस्था इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपके लिए, कैट।
कैट क्या होता है? कैट सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, एक ट्रिब्यूनल है जो एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के जो मैटर होता है, डिस्प्यूट होता है, उसको सॉल्व करने का काम करती है। हिंदी में इसे कहा जाता है केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण। इसकी स्थापना 1985 में हुई थी। प्रशासनिक न्यायाधिकरण अधिनियम 1985 के तहत हुई थी। एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट 1985 के द्वारा कैट की स्थापना हुई है। बस इतना याद रख लेना। दूसरा याद रख लेना कि भारत के संविधान के आर्टिकल 323 ए, देखो ये सारा का सारा जो है कई बार क्वेश्चन पूछा गया। कैट की स्थापना किस, आ, किस अधिनियम के द्वारा किया गया, कैट की स्थापना किस आर्टिकल के द्वारा किया गया है, ये भी कई बार पूछा गया। तो भारत के संविधान के आर्टिकल 323 के ए, जो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया था संविधान में, इसके माध्यम से कैट की स्थापना हुई। I repeat, cat की स्थापना आर्टिकल 323 ए के द्वारा हुई है, जिसको बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से जोड़ा गया। तो इतना बेसिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। कैट क्या करता है कि किसी भी तरह का एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर होता है उस पर एक्शन लेने का काम करता है। देखो यहाँ पे ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको इस रूप में देखें कि ग्रामीण बैंकिंग जो है, ग्रामीण बैंकिंग, सेल्फ हेल्प ग्रुप, ये सब के जो जनक है, ये जनक है ये शख्स बांग्लादेश के हैं, ये शख्स मोहम्मद यूनुस ग्रामीण बैंकिंग के, रूरल बैंकिंग के जनक इसको माना जाता है और इसके लिए इसको नोबेल प्राइज दिया गया। तो कई बार STATE PCS में ये क्वेश्चन पूछा है, राइट। तो मोहम्मद यूनुस के बारे में जाकर के आप पढ़ लेना, इसके बांग्लादेश के हैं ये, इसको नोबेल मिला है, ग्रामीण बैंकिंग के जनक इसको कहा जाता है, ग्रामीण बैंकिंग का संस्थापक इसको कहा जाता है, राइट। देखो हमने कुछ दिन पहले डिस्कस किया था आर्टिकल 370 को रिमूव करना क्यों जरूरी है। अगर आपको पॉजिटिव लिखना है तो आप ये लिख सकते हैं, वाल्मीकि समाज के बारे में लिख सकते हैं। वाल्मीकि समाज को 1957 के आसपास जम्मू कश्मीर के जो कुछ रईस लोग थे वो अपने यहाँ बसाए, पंजाब के आसपास के, के लोग थे वाल्मीकि समाज के लोग, और इनका मेन पर्पस, इनको जो है जम्मू कश्मीर में बसाने का मेन पर्पस था कि वहाँ पे बहुत सारा घरेलू जो काम है, जम्मू कश्मीर के जो रईस लोग थे वो अपने घरेलू काम करवाने के लिए इसका इस्तेमाल करते थे, नौकर चाकर के तौर पे इसका इस्तेमाल करते थे। तो इसको जो है कभी जम्मू कश्मीर की नागरिकता नहीं मिली थी। 60 वर्ष से एक व्यक्ति किसी स्टेट में रह रहा हो और पता चला है कि वहाँ की उसकी नागरिकता है ही नहीं, तो ऐसे कंडीशन में अभी जब आर्टिकल 370 एबोलिश हो चुका है, हट चुका है, तब इनको नागरिकता मिल रही है। और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर में जो बाहर से लोग आके बसे थे, पाकिस्तान से जो लोग आके बसे थे, उसको भी नागरिकता नहीं मिल रहा था। तो आर्टिकल 370 को एबोलिश करने के बाद अब उन लोगों को नागरिकता मिल रहा है, उन लोगों को हक मिल रहा है। तो एक बार इसको इस रूप में आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे ट्रिपल तलाक को लेकर दिया हुआ, ऑलरेडी कई बार हमने डिस्कस किया ट्रिपल तलाक। एक बार ट्रिपल तलाक के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। ओके, जो मुझे मेन टॉपिक डिस्कस करना है वो करना है राष्ट्रीय शिक्षा नीति। देखो, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ड्राफ्टिंग आया अभी, अभी ये पारित नहीं हुआ पूरी तरह से, अभी इसका ड्राफ्ट आया, पहली बात तो ये। दूसरी बात यह है कि भारत में ये तीसरा, स्वतंत्र भारत के इतिहास में ये तीसरा राष्ट्रीय शिक्षा नीति है। सबसे पहले आया 1968 में, उसके 18 वर्ष के बाद 1986 में आया और उसके 34 वर्ष के बाद 2020 में आ रहा। तो काफ़ी गैप के बाद राष्ट्रीय शिक्षा नीति देश में आ रहा। बहुत सारा इसका रीजन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लाने का बहुत सारा कारण है। सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट कारण है कि भारत की जनसंख्या लाभांश को इस्तेमाल किया जाए, डेमोग्राफिक डिविडेंड को इस्तेमाल किया जाए। इसमें जीडीपी का 6% खर्च होगा, एजुकेशन में जीडीपी का 6% खर्च होगा, जो कोठारी समिति 1964 ने सिफारिश की थी। तो कोठारी समिति के सिफारिश को, के बहुत सारे सिफारिश को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 में मान लिया गया, लेकिन जीडीपी का 6% खर्च हो इसे नहीं माना गया। इसी तरह से 1986 में जब नीति बनी उस समय में भी कोठारी समिति के रिकमेंडेशन को कुछ आगे एक्सटेंड किया गया, लेकिन यहाँ भी जीडीपी का 6% एजुकेशन पे खर्च हो उसको नहीं माना गया। और 2020 में फाइनली कोठारी समिति जो 1964 में बनी थी उसके रिकमेंडेशन को माना गया कि शिक्षा पे जीडीपी का 6% खर्च होगा। उसके अलावा 10+2 का जो मॉडल था, इस मॉडल को चेंज करके कर दिया गया 5+3+3+4।
यानी जो है पहले जो पाँच वर्ष हैं, नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी, पहला और दूसरा, ये जो पाँच वर्ष हैं इसमें एक अलग तरह की एजुकेशन होगी। उसके बाद जो है third standard, fourth standard, fifth standard और सिक्स, फिफ्थ स्टैंडर्ड तक एक अलग एजुकेशन होगी। सिक्स, सेवन, एट तक अलग एक अलग स्टैंडर्ड होगी और नाइन, टेन, एलेवन, ट्वेल्व का एक अलग स्टैंडर्ड होगा। तो ये चार स्टैंडर्ड में डिवाइड किया गया है इसको। और वैसे भी जहाँ तक मेरी भी समझ है कि नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ और ट्वेल्थ का लगभग सिलेबस मैच होता है। नाइन्थ की चीज़ें आपको एलेवेंथ में मिल जाएगी और टेंथ की चीज़ें आपको ट्वेल्थ में मिल जाएगी। तो ये काम इस शिक्षा नीति के तहत किया जा रहा है। चार अलग-अलग भाग में डिवाइड करके चार अलग-अलग उसके लिए रणनीति अपनाई जाएगी। चार अलग-अलग भाग में डिवाइड करके चार अलग-अलग रणनीति उसके तहत अपनाई जाएगी। तो ये जो कॉन्सेप्ट पहले टेन प्लस टू होता था, अब इसको finally five plus three plus three plus four कर दिया गया। सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन, पहला प्रोविजन कि ministry of human resource development, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय किया जा रहा, राइट। दूसरा है कि शिक्षण प्रणाली से क्या सुधार होना चाहिए, एडुकेटर से क्या सुधार होना चाहिए, शिक्षक में क्या इंप्रूवमेंट होना चाहिए, वो सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। और इसके लिए इसमें सिफारिश किया गया है, काम किया गया है कि national professional standard for teachers की स्थापना किया जाएगा। 2022 तक सरकार का टारगेट है कि प्रोफेशनल टीचर के लिए क्या मापदंड होना चाहिए, टीचर के लिए क्या मापदंड होना चाहिए, क्या कोई व्यक्ति ऐसे ही पढ़ा सकता है या उसके लिए सर्टेन क्राइटेरिया होना चाहिए, इसकी डेवलपमेंट किया जाएगा 2022 तक, राइट। साथ ही साथ बीएड कोर्स को जो है चार वर्ष का कर दिया गया। अगर आपको टीचिंग करना है तो आपको चार वर्ष का बीएड करना होगा और वो अनिवार्य होगा। अगर आपने चार वर्ष का बीएड कोर्स किया है तभी जाकर के आप टीचिंग में जा सकते हो। तो एक तरह से जो है टीचिंग को एज अ प्रोफेशन को अपनाने की बात कही गई है और उसके लिए सरकार काम कर रही है इस शिक्षा नीति के तहत, राइट। तो टीचिंग, एक अच्छा टीचर होगा तभी जाकर के एक अच्छा एजुकेशन दे सकेगा। आपने सुना होगा कि काफ़ी एडुकेटर जो होते हैं, काफ़ी जो शिक्षक होते हैं उसको ठीक से पढ़ना नहीं आता। ग्रामीण क्षेत्र में काफ़ी ऐसे शिक्षक हैं नॉर्मली ठीक से उसको पढ़ना नहीं आता, वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं, ए से जेड तक उसको नहीं आता, वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं। संडे मंडे का जो है इसको स्पेलिंग नहीं आता, वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो ऐसे टीचर अगर बच्चों को पढ़ाएँगे तो बच्चों को भविष्य क्या होगा, इसको ध्यान में रखते हुए टीचिंग की इम्प्रूवमेंट की चर्चा यहाँ पे की गई है।
उच्च शिक्षा, उच्च शिक्षा के लिए सबसे इंपॉर्टेंट था ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो। वो बच्चे जो ट्वेल्थ करने के बाद हायर एजुकेशन में इनरोल होते हैं वो महज अभी तक 26.3% ही होते हैं। 26% बच्चे ही ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो है भारत में अभी, अ, 18 का रेशियो। 2018 तक में 26% ही बच्चे ही ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो था, यानी ये हायर एजुकेशन में महज 26% बच्चे ही शामिल होते हैं। इसको बढ़ा करके 50% करने का लक्ष्य कि जितने बच्चे ट्वेल्थ किए हों, जितने बच्चे 12वीं तक किए हों, पास हों, वो अधिक से अधिक हायर एजुकेशन में पार्टिसिपेट कर सकें। साथ ही साथ देश के उच्च, उच्च शिक्षण संस्थानों में 3.5 करोड़ नई सीटों को जोड़ा जाएगा। ये भी एक शानदार काम है। सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है यहाँ पे? ये काम है कि जैसे 4 वर्ष का कोर्स होता है ग्रेजुएशन का, जैसे मान लो इंजीनियरिंग का अभी 4 वर्ष का कोर्स होता है, तो पहले वर्ष अगर आप छोड़ दोगे फिर भी आपको डिग्री मिलेगा, और पहले वर्ष छोड़ने के बाद हो सकता है 10 वर्ष के बाद आपको इच्छा हुआ कि मुझे फिर पढ़ना चाहिए, तो सेकेंड ईयर से फिर आप इनरोल कर सकते हैं। सेकेंड ईयर में जाकर के मान लो 2 वर्ष आपने कर लिया, फिर आपको छोड़ने की इच्छा है फिर भी छोड़ सकते हैं आप, फिर उसके जगह आपको डिग्री मिलेगा। 3 वर्ष पढ़ लिया उसके जगह भी आपको डिग्री मिलेगा, 4 वर्ष पढ़ा उसके लिए अलग डिग्री मिलेगा। तो फर्स्ट वर्ष के बाद 1 वर्ष के बाद सर्टिफिकेट मिलेगा, 2 वर्ष के बाद आपको जो है एडवांस डिप्लोमा मिलेगा, 3 वर्ष के बाद आपको स्नातक की डिग्री मिलेगी, और 4 वर्ष के बाद जो है शोध के साथ स्नातक की डिग्री मिलेगी। चारों ही स्नातक की डिग्री ही होगी, ग्रेजुएशन की डिग्री ही होगी। पहले वर्ष के बाद सर्टिफिकेट मिलेगा, दूसरे में डिप्लोमा, तीसरे में आपको ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट, और फोर्थ में शोध के साथ आपको डिग्री मिलेगा। साथ ही साथ विभिन्न उच्च शिक्षण संस्थानों से प्राप्त अंकों या क्रेडिट को डिजिटल रूप में सुरक्षित रखने के लिए एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट की स्थापना किया जाएगा। यानी आपका मार्क्स, आपका डाटा, आपकी सर्टिफिकेट डिजिटल रूप में इंस्टॉल होगी, डिजिटल रूप में सुरक्षित होगी सरकार के पास। और नई शिक्षा नीति के तहत एमफिल को समाप्त करने का प्रोविजन किया गया, तो ये हायर एजुकेशन के लिए लिया गया स्टेप है। साथ ही साथ भारत में उच्च शिक्षा आयोग की स्थापना की जिक्र किया गया, higher education commission of India. UGC का स्थान ये संगठन लेगी, राइट। यूजीसी का स्थान higher education commission of India लेगी। प्रारंभिक शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा के लिए जो पाँच वर्ष, इनिशियल पाँच वर्ष है, जैसे मैंने आपको बताया था कि five plus three plus three plus four है, तो ये जो पाँच वर्ष है इसको दो भाग में बांटा गया। एक तो प्री नर्सरी, नर्सरी हो गया, नर्सरी हो गया, उसके बाद, अ, अ, यूकेजी हो गया, एलकेजी हो गया, एक प्री वाला पार्ट हो गया, एक हो गया पहला और दूसरे के लिए। तो इसमें क्या किया गया है कि तीन से छः वर्ष जो होंगे, जहां बच्चे नर्सरी में रहेंगे, एलकेजी में रहेंगे, यूकेजी में रहेंगे, तो उसके लिए early childhood care and education की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। यानी बच्चों का किस तरह से केयर किया जाए वहाँ पे, बच्चों को किस तरह से खेल खेल में शिक्षा दिया जाए, राइट, तो ये व्यवस्था वहाँ पे किया जाएगा। और साथ ही साथ छः वर्ष से आठ वर्ष के बच्चों के लिए प्राथमिक विद्यालयों में कक्षा वन और कक्षा टू में शिक्षा दिया जाएगा। अब देखो, ई सी सी ई से जुड़ी योजनाओं का निर्माण और क्रियान्वयन केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय, महिला बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और जनजातीय कार्य मंत्रालय के साझा सहयोग से किया जाएगा। यानी जो प्री नर्सरी में बच्चे हैं उस बच्चों में किस तरह से विकास हो उसका, किस तरह से खेल खेल में वो डेवलप कर सके अपने आप को, किस तरह से you know उसकी तरक्की हो, तो इसके लिए चूँकि बच्चे काफ़ी छोटे हैं, बच्चे पाँच वर्ष तक के हैं, तीन से पाँच, तीन से छः वर्ष तक के हैं, तो ऐसे कंडीशन में वहाँ पे एच आर डी मिनिस्ट्री भी रहेगी, महिला विकास मंत्रालय भी रहेगी, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण, कल्याण मंत्रालय भी रहेगी और जनजातीय कार्य मंत्रालय भी सहयोग करेगी। अब देखो, बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पे एक राष्ट्रीय mission, national mission on fundamental literature and numerology की स्थापना करने का प्रावधान किया गया, राइट, और ये स्थापना 2025 तक होगी। इसके साथ ही साथ क्या किया गया कि भाषाई विविधता को बढ़ावा दिया गया। क्लास फाइव तक शिक्षा में मातृत्व या स्थानीय क्षेत्रीय भाषा को अध्यापन के माध्यम से बल दिया जाएगा और साथ ही साथ मातृभाषा को क्लास आठ और इससे आगे की प्राथमिकता देने का भी सुझाव है। तो मैंने आपको बताया कि जो क्लास फाइव तक है, आपकी जो मातृभाषा है उसी में क्लास कीजिए। आपने कन्नड़ पढ़ा है तो कन्नड़ में ही क्लास कीजिए, ओडिया पढ़ा है तो ओडिया में ही कीजिए, तेलुगु पढ़ा तो तेलुगु में ही कीजिए, तमिल पढ़ा तो तमिल में कीजिए, मैथिली पढ़ा तो मैथिली में ही कीजिए। आपकी जिसमें इच्छा है, जो आपकी मातृभाषा उसमें आप क्लास कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा स्टेप है। भारत की विविधता को देखते हुए कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत में भाषाई विविधता है, तो उसको देखते हुए ये स्टेप उठाया गया, अच्छा कदम है।
पाठ्यक्रम और मूल्यांकन से जुड़े सुझाव। आपके बस्ता का बोझ जो है, आपकी जो किताब का बोझ होता है, किताब की जो बस्ता होता है उसका बोझ, इसको कम करने का प्रोविजन किया गया है यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे इसके लिए क्या किया जाएगा कि कौशल का विकास होना चाहिए, अनुभव आधारित शिक्षा होना चाहिए, तार्किक चिंतन होना चाहिए, इसको प्रोत्साहित करने का बात किया गया। क्लास सिक्स के बाद जो है आपको कारपेंटर से भी ट्रेनिंग करवाया जाएगा। आपको जो है जो काम करता है, जो फील्ड में काम करता है, कारपेंटर हो गया, प्लम्बर हो गया, राइट, वेल्डर हो गया, तो ये सबसे भी आपको ट्रेनिंग स्कूल में किया करवाया जाएगा। आपकी कौशलता को इम्प्रूवमेंट किया जाएगा, आपका जिस भी क्षेत्र में आपका इंटरेस्ट हो। ये सबसे बेस्ट स्टेप है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति का सबसे बेस्ट स्टेप यही है कि कौशलता को अब इंट्रोड्यूस किया जाएगा। जैसे मान लो आपको वेल्डिंग के बारे में पढ़ाया जाता है, वेल्डिंग करके आपको दिखाया जाएगा। आपको विंडोज़ टेन के बारे में आपको पढ़ाया जाता था, अब ऐसे एक्सपर्ट को आपको क्लास में बुलाया जाएगा जो विंडोज़ टेन का एक्सपर्ट हो, वो आपको करके दिखाएगा, राइट। फोटोग्राफी का आपको इच्छा है, आपको शौक है फोटोग्राफी का, तो ऐसे एक्सपर्ट आएंगे जो फोटोग्राफी करके दिखाएंगे। तो ये चीज़ें किया जा रहा है, इसको धीरे धीरे इम्प्लांट किया जाएगा, इम्प्लीमेंट किया जाएगा। कौशल आधारित, कौशल के विकास और अनुभव आधारित शिक्षण और तार्किक चिंतन पे प्रोत्साहन दिया जाएगा। जिस व्यक्ति का अनुभव हो फोटोग्राफी में वहीं आकर पढ़ाए, ऐसा ना हो। देखो भारत की सबसे बड़ी ड्रॉबैक क्या है ना कि ऐसे लोग आपको पढ़ाते हैं जो खुद एक्सपेरिमेंट नहीं करते हैं, राइट। तो अब ऐसे लोग पढ़ाएंगे इस शिक्षा नीति के तहत जो एक्सपेरिमेंट करते हैं, जो उस चीज़ के पारंगत है। देखो क्लास सिक्स से ही शैक्षणिक पाठ्यक्रम में व्यावसायिक शिक्षा को शामिल किया गया है और इसमें इंटर्नशिप की व्यवस्था किया गया है। यानी ट्रेनिंग जो देना होता है बच्चों को वो क्लास सिक्स से ही शुरुआत किया जाता है। नॉर्मली जो ट्रेनिंग होता है इंजीनियरिंग वगैरह के स्टूडेंट को दिया जाता है या डॉक्टर को दिया जाता है इंटर्नशिप वगैरह, और ये डॉक्टर की डिग्री लेने के बाद दिया जाता है, इंजीनियर को इंजीनियरिंग की डिग्री लेने के बाद दिया जाता है। तो ये क्लास सिक्स से ही आप इंटर्नशिप दे रहे हैं सरकार, ये बहुत शानदार स्टेप है, ये बहुत शानदार स्टेप है। बच्चों में जो है व्यवहारिक शिक्षा की नींव क्लास सिक्स से ही पढ़ना शुरू हो जाएगा, शानदार स्टेप है। उसके बाद National Council of Education Research and Training द्वारा National Curriculum Framework for School Education तैयार किया जा रहा है। तो एक फ्रेमवर्क तैयार किया जा रहा है, स्कूल एजुकेशन का क्या फ्रेमवर्क होना चाहिए वो तैयार किया जा रहा है और उसके तहत एजुकेशन देने का काम किया जाएगा।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा दिया जाएगा। हमने आपको कई बार बताया कि चौथी औद्योगिक क्रांति जो है, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 जो है, भारत पहली औद्योगिक क्रांति में भाग नहीं लिया, दूसरी में भाग नहीं लिया, तीसरी में भाग नहीं लिया, चौथी में इंडिया को पार्टिसिपेट करना है और ना सिर्फ पार्टिसिपेट करना बल्कि विश्व को लीड करना है। इसलिए हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा देने की ज़रूरत है और छात्रों को भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो है एजुकेशन दिया जाएगा और साथ ही साथ जो है उनके जुड़े, उनके प्रगति से जुड़े मूल्यांकन जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर लिया जाएगा। जैसे मान लो किसी बच्चों को अगर इंटरेस्ट है एक्टिंग का, किसी बच्चों को इंटरेस्ट है पेंटिंग का, किसी बच्चों को इंटरेस्ट है सिंगिंग का, तो उसका क्या भविष्य होना चाहिए ये जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा डिसाइड किया जाएगा और उसके बाद उनके गार्जियन को, उसके माता-पिता को, उसको खुद भी सुझाव दिया जाएगा। अन्य सुधार, शिक्षा मूल्यांकन योजनाओं के निर्माण और प्रशासनिक क्षेत्र में तकनीकी के प्रयोग पे विचारों के स्वतंत्र आदान प्रदान हेतु नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम नामक एक स्वायत्त निकाय की स्थापना की जाएगी। कि किस तरह से शिक्षा में टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किस तरह से किया जाए, जैसे वर्तमान में ऑनलाइन एजुकेशन की चर्चा होती है तो इसको किस तरह से बढ़ावा दिया जाए, इसके लिए ये फोरम की स्थापना किया जाएगा जिसका नाम है नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम। तो बेसिकली इतना प्रोविजन था, इसके बाद भी कई अन्य चीज़ें हैं। अभी तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आपको आने वाले 10 दिन, 15 दिन या एक महीना तक चर्चा में रहेगा, प्रत्येक दिन इस पे आर्टिकल आएगा, तो इसको आप पढ़ लेना। बेसिक कॉन्सेप्ट हमने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के ड्राफ्ट का डिस्कस कर दिया आपके साथ। देखो, तिब्बत के सवाल की घातक अनदेखी, विश्व में अभी हांगकांग का मुद्दा है और हांगकांग पे चीन ने अभी कब्जा नहीं किया है, लेकिन तिब्बत पे साफ चीन ने कब्जा कर लिया है। 1959 में ही तिब्बत पे चीन ने कब्जा किया है और तिब्बत की जो निर्वासित सरकार है भारत के हिमाचल प्रदेश की धर्मशाला में रहती है। तो ऐसे कंडीशन में आज जरूरी है कि विश्व के देश तिब्बत पे आवाज़ उठाए, लेकिन कोई देश तिब्बत पे आवाज़ नहीं उठा रहा। ऐसे कंडीशन में राइटर का कहना है कि अब ज़रूरत है, चूँकि तिब्बत की निर्वासित सरकार इंडिया में रहती है, दलाई लामा जैसे शख्स इंडिया में रहते हैं जो तिब्बत से आते हैं, भारत की ही मजबूरी है, भारत को ही अब इस पे आवाज़ उठाना पड़ेगा। तो तिब्बत पे भारत को आवाज़ उठाना होगा, उसी को लेकर के दिया, एक बार पढ़ सकते हैं इसमें।
देखो यहाँ पे टाइगर की आर्थिक महत्ता के बारे में दिया हुआ, देश में 50 टाइगर रिजर्व है। यहाँ पे जिस जिस टाइगर रिजर्व की चर्चा यहाँ पे किया गया, यहाँ पे आप देख लेना इसको, इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। जैसे वाल्मीकि के बारे में चर्चा किया गया बिहार में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है, पन्ना एमपी में है, पक्के पक्के पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, पक्के टाइगर रिजर्व पे यूपीएससी ने I guess 18 या 19 में क्वेश्चन पूछा। तो पक्के अरुणाचल प्रदेश में है। तो जो भी टाइगर रिजर्व का डिस्कस यहाँ पे किया गया है उसको जाके कॉपी में लिख लेना और वो इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। पेपर में जिस टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कस किया हो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है as a current point of view. Okay, देखो ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे, ऑलरेडी कई बार हमने डिस्कस किया है। बेसिकली इस एडिटोरियल में कुछ नहीं दिया हुआ, कुछ खास नहीं दिया हुआ, लेकिन आपको कुछ पॉजिटिव पॉइंट ऑनलाइन एजुकेशन का क्या है, आप घर बैठे पढ़ाई कर रहे हैं, आपको जो है क्लास जाने में जो समय लग रहा है उस समय को आपको बचत हो रहा है। आप कभी भी हमारा वीडियो देख सकते हैं, किसी भी समय देख सकते हैं। लेकिन ये सब तो पॉजिटिव पॉइंट है। नेगेटिव पॉइंट क्या है, आप में अनुशासन की कमी आ रही है, आप में सोशल जो होते थे, स्कूल जाते थे या कॉलेज जाते थे या आप इंस्टीट्यूट जाकर पढ़ते थे, तो जो सोशल होने का कॉन्सेप्ट था, आपका मित्र बनता था, अभी सोशल आप नहीं हो पाते हैं। तो ये सारे के सारे नेगेटिव पॉइंट हैं। तो 5 पॉजिटिव पॉइंट, 5 नेगेटिव पॉइंट आपको जानकारी होना चाहिए ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में। अगली मौद्रिक नीति समीक्षा में कॉर्पोरेट लोन रीस्ट्रक्चरिंग पे फैसला, तो देखते हैं क्या होता है इसमें। तो जब ये मीटिंग होगा तो ऑलरेडी हम इस पर डिस्कस करेंगे उसके बाद। देखो सुधर रहा कोर सेक्टर का प्रदर्शन। देश में 8 कोर सेक्टर है। आईआईपी के तहत, आईआईपी के तहत इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक के तहत 8 कोर सेक्टर आते हैं। पहला कौन सा है? पहला ये है कि रिफाइनरी प्रोडक्ट है, जिसका परसेंटेज, जिसका कंट्रीब्यूशन टोटल 28.04% है। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी है, तीसरा है इस्पात है, चौथा है कोयला, पांचवा है कच्चा तेल, छठा है प्राकृतिक गैस, सातवां है सीमेंट, आठवां है उर्वरक फर्टिलाइजर। तो ये जो है कोर सेक्टर है जिसका परसेंटेज औद्योगिक उत्पादन में इतना है, सबसे अधिक है रिफाइनरी प्रोडक्ट का, सेकंड है इलेक्ट्रिसिटी का, तीसरा है इस्पात। तीन मेजर याद रख लेना आप। तो ये जो है इसका इंडेक्स है, तो इसका प्रकाशन कौन करता है? तो सीएसओ करता है। केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय जो है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन यानी औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का प्रकाशन करता है, राइट। तो बेसिक कॉन्सेप्ट आपको आठ कोर सेक्टर के बारे में होना चाहिए। यूपीएससी क्वेश्चन पूछा भी है और पूछ भी सकता है। एक बार इसको पढ़ सकते हैं, राइट। माइक पोम्पियो का स्टेटमेंट है, यूएसए के ये मिनिस्टर हैं, विदेश मंत्री हैं, उनका स्टेटमेंट है, इसको आप पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको एक छोटा सा टॉपिक मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। देखो, बीजिंग की मदद से कराची को संघीय क्षेत्र बनाना चाहती है पाक सेना। अब देखो, दो चीज़ें हैं यहाँ पे, आपको समझना होगा और हम लोगों को भी समझना होगा इस पर कि अगर पाकिस्तान पे चीन का कब्जा हो जाता है इस तरह से, धीरे धीरे हो ही जाएगा। हमने देखा है कि हम्बनटोटा पोर्ट पे लोन देने के चक्कर में चीन ने श्रीलंका को लोन दिया, श्रीलंका पैसा चुकाने में सक्षम नहीं था, श्रीलंका को अपना बंदरगाह गिरवी रखना पड़ा। तो इसी तरह से चीन अगर पाकिस्तान को पैसा दे रहा है और कल के डेट में पता चले कि ग्वादर इसको गिरवी रखना पड़े, कल के डेट में पता चले कि कराची का जो क्षेत्र है वो चीन का हो गया, चीन को गिरवी रखना पड़ा, चीन को देना पड़ा पाकिस्तान को, तो ये कंडीशन इंडिया के लिए बहुत खतरनाक है। तो ऐसे कंडीशन में मुझे लगता है कि पर्सनली अमेरिका को इंटरवीन करना चाहिए यूएसए को, और यूएसए और इंडिया और पाकिस्तान तीनों मिलकर बात करें। किस मुद्दे पे बात करें? पहला तो है कि वो जो सीपेक है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, उसको पाकिस्तान से हटाया जाए। और दूसरा है कि पाकिस्तान इंडिया को एक्सेस दे मिडल ईस्ट कंट्री तक जाने के लिए। देखो, कोई और रास्ता नहीं है। हमने चाबहार जो पोर्ट बनाया था ईरान में, चाबहार पोर्ट से हम जा नहीं सकते हैं, चाबहार से ईरान हमको बाहर कर रहा है। तो ऐसे कंडीशन में पाकिस्तान अगर हमें रास्ता देता है तो हम इन कर सकते हैं मध्य एशिया के देश में, Turkmenistan, Afghanistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Russia तक जा सकते हैं। तो हमें पाकिस्तान के यहाँ पे ज़रूरत है और ऐसे कंडीशन में यूएसए को इंटरवीन करना होगा, राइट। दूसरा है कि यूएसए जो है, अमेरिका जो है, कभी नहीं चाहता है कि भारत और पाकिस्तान एक हो, भारत और पाकिस्तान में दोस्ती हो, क्योंकि भारत को भी हथियार बेचता है और अमेरिका को भी हथियार बेचता है। तो भारत और पाकिस्तान दोनों को हथियार बेचता है अमेरिका, साथ ही साथ रसिया और चीन, ये तीनों देश कभी नहीं चाहेंगे कि भारत और पाकिस्तान एक हो या भारत और पाकिस्तान में दोस्ती हो, क्योंकि इन तीनों देशों का हथियार जाता है। अमेरिका का भी हथियार बड़ी मात्रा में इंडिया आता है, तो अमेरिका के लिए एक प्रॉब्लम ये होगा कि इंडिया और पाकिस्तान अगर क्लोज आते हैं तो अमेरिका का हथियार बिकना बंद हो जाएगा। साथ ही साथ अमेरिका के लिए दूसरी दुविधा ये है कि अगर ऐसा नहीं होगा तो चीन का प्रभाव पाकिस्तान पे अधिक बढ़ जाएगा, जो अमेरिका के लिए भी खतरनाक है, भारत के लिए भी खतरनाक है। तो अमेरिका को दो लॉस में एक लॉस सहना होगा, दो क्षति में दो हानि में एक हानि सहना होगा, राइट। तो इसको इस तौर पे आप देख सकते हैं, एक बार इसको पढ़ सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपको इस निंदा कानून के बारे में दिया हुआ है, थोड़ा सा आपको जानकारी होना चाहिए। पाकिस्तान ने इस निंदा कानून के आलोचना किया है जो पाकिस्तान, सॉरी अमेरिका ने इस निंदा कानून की आलोचना किया है जो पाकिस्तान में चल रहा है, काफ़ी प्रचलित है, राइट। देखो यहाँ पे कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो उत्तराखंड में है, ये जानकारी होना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पे फिशिंग कैट यहाँ पे मिला है, ये जो है ये फिशिंग कैट है। फिशिंग कैट इसलिए, इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि ये मछलियों को खाने का काम करता है। एक कैट है, नॉर्मल कैट से बड़ा होता है, फिशिंग कैट आपको जिम कॉर्बेट में मिला है। और साथ ही साथ ये सांभर मिला है, सफ़ेद सांभर यहाँ पे मिला है। तो नॉर्मली आपको यही पूछ देगा यूपीएससी कि हाल में ही चर्चा में रहे फिशिंग कैट किस अभ्यारण्य में देखे गए हैं, राइट। तो याद रख लेना जिम कॉर्बेट उत्तराखंड में देखा गया। तो ये दोनों जीव का नाम थोड़ा जानकारी होना चाहिए और ये उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट में देखा गया, इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। चलिए आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था, क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन क्या था कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में जीडीपी का 6% खर्च होगा, इसका प्रस्ताव सबसे पहले दिया था आपको कोठारी समिति ने 1964 में। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Please do like share and subscribe. Thank you.